टाइटल है Inverse Function. बहुत काम का फंक्शन है, इस पे बहुत बार क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, ठीक है, तो इसको समझना बहुत जरूरी है। पहली चीज जो हमारे को सबसे पहले समझनी चाहिए कि Inverse Function शो कैसे करते हैं। Inverse Function को f के ऊपर पावर माइनस वन जैसा दिखा करके शो करते हैं, लेकिन ध्यान रखना ये पावर माइनस वन सिर्फ डमी है, ये कोई ऐसा नहीं है कि f inverse में f power minus one का मतलब one upon f f x, ये कतई नहीं है, ठीक है। तो ये जरूर ध्यान रखना, ये ऐसा नहीं कर लेना कभी, ठीक है ना। पहली चीज, ये सिर्फ एक सिंबल है, जैसे हम लोग एफ डैश एक्स लिखते हैं, हम लोग एफ डबल डैश एक्स लिखते हैं, एफ एफ एक्स की पावर एन लिखते हैं, ठीक है, वैसे सॉरी एफ एक्स की पावर एन तो पावर है, लेकिन अगर एफ डैश एक्स लिखते हैं तो उसमें डैश क्या है, एक सिंबल है, वैसे ही यहाँ पे माइनस वन एक सिंबल है। एक बात। अच्छा सर, ये कब लाते हैं, मतलब क्या हम हर फंक्शन का इनवर्स निकाल सकते हैं? जवाब है इसका कि सिर्फ उन्हीं फंक्शन का इनवर्स संभव होता है जो अपने आप में वन वन और ऑन टू दोनों हो। अच्छा, आपका कहने का मतलब बाइजेक्टिव हो? हाँ, बाइजेक्टिव होने पे इनवर्स बनता है। अच्छा सर, एक फंक्शन के कितने इनवर्स होते हैं? हर फंक्शन का अगर इनवर्स बनेगा तो एक ही बनेगा, तो हम इसलिए कहते हैं कि inverse of every function is unique. अच्छा, और सर इसकी डेफिनेशन क्या है? अगर किसी ने पूछा डेफिनेशन क्या है, तो डेफिनेशन है f अगर a से b में एक वन वन और Onto Function हो तो ही उसका इनवर्स, उसका ही उसका एक यूनिक Inverse Function एग्जिस्ट करता है, ठीक है। और वो अगर जैसे मान लेते हैं f का इनवर्स g है, माने एफ एक्स का इनवर्स अगर जी एक्स है, तो फिर ऐसे होगा कि f अगर a से b में काम कर रहा है तो g b से a में काम करेगा। इसका मतलब सर डोमेन और कोडोमेन स्वैप हो गए, हाँ घूम गए, एक दूसरे में बदल गए। तो याद रखना फंक्शन का डोमेन और कोडोमेन इनवर्स बनाते समय पर आपस में बदल जाता है। एक और बात, दूसरी बात सुनिएगा, दूसरी बात क्या, डेफिनेशन आगे कहती है कि सच that अगर y बराबर एफ एक्स है, y बराबर एफ एक्स है, उल्टा लिख रहा हूं, एफ एक्स बराबर y है, ये y अगर जिस दिन g में जाकर के वापस x दे दे तो g और f एक दूसरे के Inverse Function हो जाएंगे। तो g और f एक दूसरे के Inverse Function हो जाएंगे। ये बात मेरा दादा क्या है, लिखने के लिए काफी है, समझने के लिए थोड़ा और आगे चलते हैं, ठीक है। अब ये कैसे चलता है कैसे नहीं चलता वो थोड़ा और समझाता हूं, कैसे आखिरकार जी एफ का इनवर्स बन गया वो बताता हूं, ठीक है। तो इतना तो ध्यान पड़ गया होगा कि एफ अगर ए से बी में है तो जी बी से ए में है, राइट। तो देखिए साहब, सबसे पहले मैंने एक फंक्शन f लिया जो अपने आप में इस तरह से a से b में है, उसमें भी ध्यान से देखिएगा फंक्शन में a input करने पर आउटपुट भी आ रहा है, माने f of a बराबर b है, राइट है। अभी a से b में आया हूं, अब मैं b से a में चलता हूं। b से a में के लिए मैं एक और फंक्शन ले लेता हूं g। अगर मैंने g लिया तो आप ध्यान से देखिएगा, g में अगर मैं b का इनपुट करता हूं तो आउटपुट आ रहा है a, तो इसका मतलब जी बी बराबर a, इज्जत से है ना, इज्जत से जी बी बराबर a। अच्छा, यहां तक की बात भी आ गई पकड़ में। अच्छा, अब एक काम करते हैं, a को यहीं छोड़ते हैं, f को कहते हैं आप उधर जाइए, तो f जिस दिन उधर जाएगा अपना इनवर्स बना देगा, तो f inverse b पकड़ में आएगा। तो a बराबर कितना हो गया, f inverse b हो गया। अच्छा, अब a बराबर ऑलरेडी कितना था, इज्जत से जी बी था, तो मैं ए की जगह जी बी रख सकता हूं, तो जी ऑफ बी बराबर एफ इनवर्स बी हो गया। अब ये बी हटा लेते हैं, जी बराबर में कितना आ गया, एफ इनवर्स आ गया, प्रूफ हो गया। अच्छा, मतलब ये कि जी वाकई में एफ इनवर्स प्रूफ हो गया। हाँ, जी और एफ एक दूसरे के इनवर्स होंगे अगर ए बी में एफ जो है वो ए से बी में हो और जी अगर बी से ए में हो, और इसका इसका इनपुट करने पर जो आउटपुट आया वो दूसरे वाले में इनपुट करने पर, उसी को दूसरे में इनपुट करने पर वापस सेम आउटपुट आ जाए तो ठीक है। फिलहाल थोड़ा थोड़ा और चलते हैं, आगे बढ़ते जाएंगे तो धीरे धीरे और चीजें क्लियर हो जाएंगी। अच्छा, अब क्वेश्चन ये है कि सर आपने कहा कि बाइजेक्टिव होने पर ही इनवर्स आता है, मैंने कहा हाँ बाइजेक्टिव होने पर ही इनवर्स आता है। और सर जो इनवर्स होता है वो कैसा होगा? तो मैंने कहा Bijective Function का इनवर्स भी Inverse Function होगा, Bijective Function होगा, सॉरी, ठीक है, Bijective Function का इनवर्स भी Bijective Function होगा। तो ये पहली प्रॉपर्टी है जो काम की है। क्या प्रॉपर्टी है, ध्यान रखना है, inverse of a bijective function is also a bijective function. माने किसी फंक्शन के बाइजेक्टिव होने पे इनवर्स आएगा और वो भी बाइजेक्टिव होगा। अच्छा, दूसरी बात क्या कि दूसरी प्रॉपर्टी तो सबकी जानी हुई है, मैंने कहा था कि ऐसा नहीं हो सकता कि किसी फंक्शन के बहुत सारे इनवर्स आ जाए, तो याद रखना inverse of every bijective function is unique, एक प्रॉपर्टी। प्रॉपर्टी नंबर तीन, अगर मान लो दो दो बाइजेक्टिव हो जाए तो, हाँ अगर मान लेते हैं जैसे एफ और जी दो Bijective Function है तो तो गॉफ एग्जिस्ट करेगा, और बाई बाई चांस गॉफ भी बाइजेक्टिव होगा क्योंकि दोनों बाइजेक्टिव हैं, तो उनसे बनने वाला जो कंपोजिट फंक्शन होगा वो भी बाइजेक्टिव होगा। अच्छा, और अगर क्योंकि गॉफ बाइजेक्टिव होगा तो उसका इनवर्स भी बन सकेगा, और अगर आपने गॉफ का इनवर्स पूछा कितना होगा तो याद रखना गॉफ का inverse is equal to F inverse O G inverse होगा, माने उल्टे से खुलेगा। ओके, ये थर्ड काम की चीज। फोर्थ काम की चीज बात है, मान लेते हैं एफ ए से बी में है तो पता है ना एफ इनवर्स बी से ए में होगा, ठीक है, एफ इनवर्स बी से में होगा। अब इससे हम और क्या क्या बना सकते हैं, देखिए अगर हम चाहें तो हमारी नजर जानी चाहिए एफ ओ एफ इनवर्स पे। क्या एफ ओ एफ इनवर्स बने सकता है? तो एफ ओ एफ इनवर्स बनाना है तो याद है ना एफ को नीचे रखना पड़ेगा, याद है अभी डिफाइन करना सिखाया था, तो फिर मैं एफ को नीचे रखूंगा, एफ इनवर्स को ऊपर रख लेते हैं, तो एफ इनवर्स बी से ए में और एफ को ए से बी में दिखा दिया, ये दोनों मैच कर गए डायगोनल। मैच करते ही अब F O F inverse exist करेगा, और वो कहां से कहां में एग्जिस्ट करेगा, बी से बी में। तो मैं बोलूंगा F O F inverse exist करेगा और वो करेगा बी से बी में, माने खुद से खुद में, हाँ खुद से खुद में, और खुद से खुद में देखने वाले फंक्शन कहलाते हैं Identity Function. और क्योंकि Identity Function बी से बी में कर रहे हैं, बी से बी में बन रहा है, तो हम इसे बोलेंगे I B, identity function from B to B. अच्छा, और अगर सर यही एफ इनवर्स ओ एफ होता तो, मैंने कहा देखो आगे किसको बैठाया, एफ इनवर्स को, तो जिसको आगे बैठाते हैं वो नीचे रखते हैं ना, तो ऊपर एफ को बैठाते हैं और नीचे एफ इनवर्स को। देखो क्या ये मैच करा, हाँ ये मैच करा। अगर मैच करा तो इसका मतलब F inverse O F exist करेगा और वो भी ए से ए में का एग्जिस्ट करेगा।
और क्योंकि खुद से खुद में बनेगा तो Identity Function होगा। इसका मतलब ये कि ए से ए में देख रहा है तो इसे identity function from A to A माने आई ए बोलेंगे, ठीक है। तो ध्यान रखना ये इसकी चार इंपॉर्टेंट छोटी छोटी प्रॉपर्टीज हैं, ठीक है ना। चलिए अब आ, सर Inverse Function ऐसे बनता है वैसे बनता है, लेकिन मेरे को एक बात समझ में नहीं आती सर ये एक्चुअल में कहानी क्या है, स्टोरी क्या है, ठीक है ना। तो याद रखिएगा क्या है एफ इनवर्स, मतलब अगर ग्राफ में पूछे तो क्या है एफ इनवर्स, तो याद रखना एफ इनवर्स एफ की मिरर इमेज है। मिरर इमेज है किसमें, मिरर कौन है, मिरर है यहां पे y बराबर x। तो याद रखिएगा इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी, सबसे ज्यादा काम की प्रॉपर्टी कि एक्चुअल में कोई पूछे Inverse Function क्या है, तो जब हम लोग बेसिक डेफिनेशन बोलते थे तो हमारी सेकंड लाइन यही होती है कि f inverse is a mirror image of function f into line y equal to x, into line y equal to x। कैसे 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 कैसे, इसका सबसे ऑथेंटिक सबसे खतरनाक एग्जांपल है e to the power x और ln x। देखिए ये y equal to x है, ठीक है, ये e की पावर x है, ठीक है। अगर मैं y की power y is equal to x को मिरर मान लेता हूं तो ये मिरर में जिस दिन भी इसकी इमेज बनेगी, ठीक है, तो वो कुछ हद तक ऐसी बनेगी। देखिए ये वाली इमेज बनेगी बनेगी और इसमें ध्यान से देखिए जो इसकी इमेज होगी वो यहां बनेगी इस जगह पर, ठीक है। तो सोचो देखो इमेज जब बनती है y equal to x में तो x और y आपस में बदल जाते हैं ना, तो जीरो कॉमा वन का वन कॉमा जीरो बन गया, इवन अल्फा कॉमा बीटा का बीटा कॉमा अल्फा बन जाएगा। यहां तक की बात मेरा दादा कि समझ में आई होगी कि पहली चीज तो ये कि e की पावर x का जो ग्राफ होगा उसकी mirror image y equal to x में ln x होगी। तो इसका मतलब ये दोनों आपस में कैसे हैं, एक दूसरे के इनवर्स हैं, एक दूसरे के इनवर्स। E की पावर x का inverse ln x, ln x का inverse e to the power x। एक और चीज, अच्छा एक और बात, क्या इन ये दोनों आपस में एक दूसरे से टकराए? नहीं टकराए, क्योंकि fx और f inverse x नहीं टकराए तो हम कहेंगे इनका नो इंटरसेक्शन। इनमें कैसा इंटरसेक्शन है? No intersection. अच्छा ऐसा भी हो सकता है मतलब आपस में भी टकरा सकते हैं, एफ एक्स और एफ इनवर्स ही आपस में टकरा जाएंगे। हाँ जैसे मान लो ई की पावर x की जगह ई की पावर माइनस एक्स लिया होता तो देखो ये y equal to x लिया, ये e की पावर माइनस एक्स ले लिया। अब जिस दिन इसका इनवर्स बनेगा तो ये जो पार्ट होगा ना इसका इनवर्स कुछ यूं जाएगा, मतलब क्योंकि मेरे को तो मिरर इमेज बनानी है तो इसकी मिरर इमेज कुछ हद तक यूं बनेगी, राइट है। और इस वाले पार्ट की मिरर इमेज कैसे बनेगी? ऑब्वियस सी बात है बाहर की तरफ जाते हुए ऐसे कुछ बनेगी, ठीक है। तो मैं आपको बताऊं कि फाइनली ये इसकी मिरर इमेज जैसा कुछ बन रहा है, तो मैं अगर इसकी मिरर इमेज बनाता तो वो ऐसे बनती, और e की पावर माइनस एक्स की मिरर इमेज होती है माइनस एल एन एक्स, ठीक है। ये क्या होती है? Mirror image. तो अगर ये एफ एक्स है तो ये एफ इनवर्स एक्स बन गया, और अगर नीचे वाला एफ एक्स है तो ऊपर वाला एफ इनवर्स एक्स बन गया। अब की बार दोनों एक दूसरे से एक पॉइंट पे कटे, तो मतलब हमारे को पता होगा कि ऐसा भी हो सकता है कि कल को कोई पूछे कि क्या एफ एक्स और एफ इनवर्स एक्स आपस में एक दूसरे को काटते हैं, तो पहले ग्राफ को देख करके कोई भी कहता नहीं कोई एक जगह भी नहीं काटते, और यहां वाले ग्राफ को देख के लगता नहीं नहीं वन इंटरसेक्शन हो सकता है। तो कहने का मतलब ये कि हमारा आइडिया अब क्या है, एफ एक्स और एफ इनवर्स एक्स एक दूसरे की मिरर इमेज होती है लाइन वाई इक्वल टू एक्स में, इसमें एक भी इंटरसेक्शन हो सकता है, हो सकता ना भी हो।
ठीक है। अच्छा हो जाए, आगे चलूं, मेरा जहां तक ख्याल है साथ साथ चीजें चल रही हैं। दूसरा एक और Inverse Function दिखाता हूं। जैसे ये y equal to x है, ये अपने आप में x square plus one है। अगर कोई इसका इनवर्स ढूंढेगा तो y is equal to में root over x minus one आएगा। इस बार भी नहीं कटे, हाँ तो हो सकता है नहीं कटे, ठीक है। अच्छा मैं आपको बताता हूं, इवन हो सकता है कि कोई मतलब कोई Inverse Function ऐसा हो जो आपस में एक दूसरे को इनफाइनाइट जगह काट रहा हो। ऐसा कैसे हो सकता है? एक बहुत ही फेमस फंक्शन है, दिखाता हूं, ठीक है। और वो फंक्शन ये है सर, इसका मिरर इमेज क्या है आप बताओ। अगर मैं इस लाइन की मिरर इमेज बनाऊंगा तो ये बन जाएगी, और अगर मैंने बाय the way इस साइड की मिरर इमेज बना दी होती, इस साइड की मिरर इमेज बना दी होती तो ये बन जाती। तो इसका मतलब ये कि ये दोनों, ये लाइन ही खुद की मिरर इमेज है। हाँ ये लाइन ही खुद की मिरर इमेज है। इसका मतलब ये कि एफ एक्स, अगर ये लाइन एक्चुअल में वन माइनस एक्स है एफ एक्स बराबर में, और इसका इनवर्स भी ये खुद ही होती है। अब दोनों ही लाइनें एक दूसरे पे कोइंसिडेंट हो गई। अगर ये एक दूसरे पे कोइंसिडेंट हो गई तो इसका मतलब ये कि इनके इनफाइनाइट इंटरसेक्शन हो गए। अच्छा अच्छा सर एक चीज और कि ये इनवर्स निकालते कैसे हैं, मतलब अपन कैसे लाते हैं सर इनवर्स? तो याद रखना उसके दो स्टेप होते हैं। कौन से दो स्टेप बताता हूं। देखो अभी जैसे अपन ने e की पावर माइनस एक्स का माइनस एल एन एक्स निकाला ना, ये जैसे एक्स स्क्वायर प्लस वन का अपन ने root over x plus x minus one निकाला ना, ठीक है। तो हम क्या करते हैं इसको इस कैसे निकालते हैं वो सिखाता हूं, ठीक है। जैसे प्रोसीजर क्या है इसका, दोनों मैंने जो दो हैं दोनों को मैंने यहां रख दिया है। प्रोसीजर में पहला स्टेप, कैसे भी करके x को in terms of y, x को इन टर्म्स ऑफ y बनाओ, ठीक है। Find x in terms of y if possible, अगर पॉसिबल हो तो, वरना नहीं बने तो क्या कर सकता कोई, ठीक है ना। अच्छा दूसरी बात क्या, फिर दो चेंजेस करने हैं। कौन कौन से दो चेंजेस करने हैं साहब, कौन कौन से दो? x की जगह पर f inverse x लिख दें जब बना लें उसके बाद, और फिर दूसरा y की जगह x लिख दें। कैसे समझो, जैसे y बराबर में e की पावर माइनस एक्स दिया है, मुझे चाहिए x की वैल्यू। x की वैल्यू के लिए पहला काम किया मैंने log लगा दिया, तो ln y बराबर में log, मतलब ln माने log base e, ठीक है। तो यहां पे हो जाएगा log base e e to the power minus x, ये माइनस एक्स जंप करके आगे आ जाएगा, तो ये बन गया माइनस एक्स और log e base e बन गया वन, तो यहां से रह जाएगा माइनस एक्स बराबर में log y base e। Finally मुझे पता चल गया मेरी x की वैल्यू आ रही है माइनस में log y base e, और log y base e को अपन ln y भी कह सकते हैं माइनस का। ये अपना x आ गया। जैसे ही x आए दो चेंजेस करने थे, मैंने क्या क्या चेंजेस बताए थे। पहला, ये जो x है ना इसकी जगह लिख दो f inverse x, दूसरा इस y की जगह लिख देना x, तो माइनस का ln x, तो ये इनवर्स मिल गया। माने अगर कोई मेरे से अगर क्वेश्चन में ग्राफ नहीं देकर के भी पूछता ना इनवर्स क्या होगा, तो मैं बता सकता था ये होगा माइनस एल एन एक्स।
अच्छा, और सर इसका चलो देखते हैं ना। अभी मैंने क्या सीखा है, पहला काम x को निकालना y के टर्म्स, तो एक्स स्क्वायर बराबर कितना हो गया y minus one, तो x बराबर कितना हो गया plus minus root over y minus one. अब सर प्लस माइनस है, आपको कैसे पता कौन सा वाला था? मैंने कहा चला जा ग्राफ देखते हैं ना अपन। अगर हम लोग y बराबर एक्स स्क्वायर प्लस वन ले रहे हैं ना, तो ये वाले साइड का ले रहे थे, याद है ग्राफ कुछ ऐसा, ऐसा था हमारा। अच्छा, जो इसका मिरर इमेज बनेगा बट ऑब्वियसली ये वाला बनेगा, इसका मिरर इमेज यही बनेगा। अच्छा, इसको देख करके पता चल जाता है कि ये पूरा ग्राफ अबोव एक्स एक्सिस है, अबोव एक्स एक्सिस है। तो अगर ये अबोव एक्स एक्सिस है तो y कैसा होगा, पॉजिटिव होगा, हाँ या ना? इसका y जो भी होगा वो कैसा आएगा, पॉजिटिव आएगा, सही है। इसका मतलब ये कि ये जो भी ग्राफ देगा उसका y positive होगा। एक बार के लिए मैं आपके सामने पहले चेंजेस करता हूं, इस इसकी जगह मैं लिख रहा हूं f inverse x, बोले तो y, ठीक है, एक बार के लिए y बराबर में plus minus root x minus one, एक बार के लिए ऐसा लिख लिख लिया। लिखने के बाद में मुझे y को कैसा रखना है, पॉजिटिव। इसका मतलब मैं प्लस और माइनस में किसको चुनूंगा, प्लस को, क्योंकि मुझे पता है मेरा ग्राफ मुझे अबोव एक्स एक्सिस रखना है। माने किसका ग्राफ, इनवर्स का ग्राफ, इनवर्स का ग्राफ अबोव एक्स एक्सिस रखना है। तो मतलब मैं f inverse x के टाइम पे जो जिसे चुनूंगा वो प्लस वाले को चुनूंगा ताकि अबोव एक्स एक्सिस आ जाए।